Hello everyone, welcome to PharmaRocks YouTube channel. PharmaRocks के यूट्यूब एजुकेशनल चैनल में आपका स्वागत है। आज के VIDEO LECTURE में हम डिटेल में स्टडी करेंगे ECOSPRIN-AV 75 capsules के बारे में। तो हम सीखेंगे उसके बेसिक यूज़ के बारे में कि कौन से अलग-अलग मेडिकल कंडीशंस में ये कैप्सूल्स को यूज़ किया जाता है। साथ ही जानेंगे उसके DOSE के बारे में, SIDE EFFECTS क्या होती है एंड वार्निंग एंड कॉन्ट्राइंडिकेशंस वगैरह को सीखेंगे। तो शुरू करते हैं आज का लेक्चर और जानते हैं ECOSPRIN-AV 75 capsules के बारे में। तो expert lecture by Amar sir, assistant professor and founder of PharmaRocks. Thank you for being PharmaRocks family. Updated रहिए फार्मा नॉलेज के साथ। एक्सेस करिए study material, test series and disease and medicine related course PharmaRocks की ऐप ऊपर। तो अब हमारी जो ऐप है PHARMAROCKS, वहाँ पे आप disease and medicine related course access कर पाओगे कि मेडिसिन रिलेटेड लेक्चर्स के पीडीएफ, उनके पीपीटीज वगैरह आप एक्सेस कर पाओगे अफोर्डेबल प्राइस में और साथ में VIDEO LECTURES भी आप एक्सेस कर पाएंगे। तो अभी डाउनलोड करिए PHARMAROCKS और एक्सेस करिए मेडिसिन कोर्स, वो भी अफोर्डेबल प्राइस के अंदर। तो study material, test series and VIDEO LECTURES के लिए जरूर से डाउनलोड करें ऐप PHARMAROCKS। तो अब समझते हैं ECOSPRIN-AV 75 capsules के बारे में। तो ये जो कैप्सूल्स है उसके अंदर दो मेडिसिन्स का कॉम्बिनेशन है कि यहाँ पे आप देखो इकोस्प्रिन के साथ लिखा है ए एंड we. तो ए का मतलब होता है ASPIRIN और साथ में जो वी है उसका मतलब होता है ATORVASTATIN. कि दो मेडिकेशंस का ये कॉम्बिनेशन है कि ए फॉर ASPIRIN और दूसरा जो वी है वो बनता है ATORVASTATIN का वी। तो उस तरह से दो कॉम्बिनेशन में मेडिकेशन है यहाँ पे कि जिसको कहा जाता है ECOSPRIN-AV 75। तो एक होगा ASPIRIN, दूसरा होगा ATORVASTATIN। और ये जो कॉम्बिनेशन है मेडिकेशंस का वो यूज़ किया जाता है हार्ट अटैक को प्रिवेंट करने के लिए, हार्ट का जो स्ट्रोक आता है उसको प्रिवेंट करने के लिए, और साथों साथ जो हाई कोलेस्ट्रॉल होता है कि जिसको हम कहते हैं लो डेंसिटी लिपोप्रोटीन की मात्रा समझो कि ज़्यादा है, और साथों साथ हार्ट डिसीज़ का जो पेशेंट है तो उनके लिए ये मेडिकेशन स्पेशली यूज़ की जाती है कि जिनके अंदर हार्ट अटैक को प्रिवेंट करने के लिए और स्ट्रोक को प्रिवेंट करने के लिए ये मेडिकेशंस यूज़फुल होती है। तो यहाँ पे उसके आप लेबल को देखोगे तो ECOSPRIN-AV 75 के जिसके अंदर ATORVASTATIN जो है वो 10 मिलीग्राम जितना मेडिकेशन है और ASPIRIN देखे तो वो है 75 मिलीग्राम। तो ये दोनों के कॉम्बिनेशन से ये मेडिकेशन तैयार होती है। और यहाँ पे उसकी स्टोरेज कंडीशन है कि ख़ास आपको जो है वो 30 डिग्री से कम टेम्परेचर पे उसको रूम टेम्परेचर पे स्टोर करना होता है और मॉइस्चर से उसको प्रॉपर प्रिवेंट करना होता है। साथ ही यहाँ पे लिखा है कि प्रिस्क्रिप्शन बेस्ड मेडिकेशन है, शेड्यूल एच की कैटेगरी में ये मेडिकेशन आता है। तो ये जो एक कैटेगरी है इकोस्प्रिन एवी की जिसके अंदर 75 mg है ASPIRIN और ATORVASTATIN है टेन, 10 मिलीग्राम।
अब दूसरा एक डोजेस फॉर्म आता है इसका ही ECOSPRIN-AV 75 में कि साथ में 20 भी लिखा है, तो उसका मतलब ये होता है कि उसके अंदर ASPIRIN तो 75 ही है बट ATORVASTATIN जो है वो हो जाता है सेवन, अ, ट्वेंटी मिलीग्राम। तो जैसे हमने एंटी हाइपरलिपिडेमिक ड्रग्स के अंदर सीखा था कि जो ATORVASTATIN का जो DOSE होता है वो रहता है, अ, 10 से लेकर 40 मिलीग्राम पर डे जितना DOSE रहता है ATORVASTATIN का। तो उसके कारण ये जो टैबलेट्स होते हैं इकोस्प्रिन एवी के, उसके अंदर कुछ टैबलेट्स के अंदर 10 मिलीग्राम भी होता है ATORVASTATIN और कुछ मेडिकेशंस के अंदर 20 मिलीग्राम जितना ATORVASTATIN अवेलेबल होता है। अब जिस तरह से पेशेंट की कंडीशन है कि उनके अंदर समझो कि एलडीएल का लेवल काफ़ी ज़्यादा है और जो कोलेस्ट्रॉल जो हम कहते हैं फैट काफ़ी ज़्यादा है और वो रिस्पॉन्सिबल बनता है हार्ट अटैक के लिए और साथों साथ जो ASPIRIN भी उनके लिए काम करेगा, तो ऐसे केसेस में, अ, 20 मिलीग्राम जो है वो प्रीफरेबल रहता है कई बार। और समझो कि, अ, एलडीएल और फैट का लेवल इतना ज़्यादा नहीं है तो उस वक्त ये कॉम्बिनेशन भी यूज़ किया जाता है। तो खासकर रिपोर्ट के ऊपर डिपेंड रहता है कि एलडीएल एंड फैट का लेवल कितना है बॉडी के ऊपर, उसके अकॉर्डिंग टू 75 mg ASPIRIN के साथ ये 10 मिलीग्राम ATORVASTATIN या फिर 20 वाला कॉम्बिनेशन यूज़ किया जाता है। तो ATORVASTATIN जो है वो स्टेटिन क्लास का मेडिकेशन है, एंटी हाइपरलिपिडेमिक एजेंट्स के अंदर ये आता है और ये मेडिकेशंस क्या करती है, ऐसे एंजाइम को ब्लॉक करती है कि जो कोलेस्ट्रॉल बनाते हैं और कोलेस्ट्रॉल में भी जो लो डेंसिटी लिपोप्रोटीन होता है एलडीएल जिसको हम कहते हैं कि जो बैड कोलेस्ट्रॉल कहा जाता है, तो उसकी मात्रा को कम करता है आपकी बॉडी के अंदर। और ASPIRIN क्या करती है, प्रिवेंट करवाती है ब्लड क्लोटिंग को, ब्लड थिनर के तौर पे काम करती है और हार्ट अटैक एंड स्ट्रोक को प्रिवेंट करवाएगा ये मेडिकेशंस लेने के बाद। तो इकोस्प्रिन एवी के जो बेसिक यूज और इंडिकेशंस हम देखें तो एंजाइना की जो कंडीशन प्रोड्यूस होती है, चेस्ट पेन, उसमें भी ये मेडिकेशन जो है वो प्रिस्क्राइब की जाती है। फिर हार्ट रिलेटेड जो चेस्ट पेन होता है उसके अंदर ये मेडिकेशन प्रिस्क्राइब की जाती है। फिर ट्रीटमेंट में और प्रिवेंशन में हार्ट अटैक के ऐसे पेशेंट के जिनके अंदर एलडीएल की जो लेवल है वो काफ़ी ज़्यादा है, टीजी का लेवल भी ज़्यादा है और हार्ट रिलेटेड पेशेंट है तो उनके अंदर ये हार्ट अटैक को प्रिवेंट करने के लिए इकोस्प्रिन एवी के जो कैप्सूल्स है वो प्रिस्क्राइब किए जाते हैं। फिर जो स्ट्रोक की कंडीशन प्रोड्यूस होती है, स्पेशली हार्ट रिलेटेड जो स्ट्रोक होता है उसको प्रिवेंट करने के लिए। फिर ब्लड क्लोटिंग को भी प्रिवेंट करवाता है कि ब्लड क्लोटिंग भी रिस्पॉन्सिबल बनता है अगर कि एलडीएल और टीजी तो ज़्यादा है पर साथों साथ पेशेंट के अंदर ब्लड क्लोटिंग के भी कॉम्प्लिकेशन है, तो उस वक्त ये इकोस्प्रिन एवी जो कॉम्बिनेशन है वो बेस्ट रहता है। साथों साथ जो ASPIRIN है उसके अंदर तो वो ब्लड थिनर का भी काम करती है, एंटीप्लेटलेट का भी काम करती है और ATORVASTATIN जो है वो रिड्यूस करेगा आपका लिपिड और जो बैड कोलेस्ट्रॉल को कम करेगा। तो ये सभी कंडीशन को ट्रीट करने के लिए इकोस्प्रिन एवी के जो कैप्सूल्स है वो प्रिस्क्राइब किए जाते हैं। तो सही से उसके इंडिकेशंस हम समझे तो ये मेडिकेशन स्मॉल DOSE के अंदर, स्मॉल DOSE मतलब कि ATORVASTATIN का जो है वो लो DOSE वो हो जाएगा सेवेंटी फाइव टेन मिलीग्राम और ASPIRIN का जो DOSE है वो है सेवेंटी फाइव मिलीग्राम। तो ये लो DOSE वाला जो कॉम्बिनेशन कि ATORVASTATIN का भी सबसे लोवेस्ट DOSE और ASPIRIN का भी सबसे लोवेस्ट DOSE, तो ये दोनों का जो कॉम्बिनेशन बनता है वो प्रिवेंट करवाएगा ब्लड क्लोटिंग एंड जो प्लेटलेट्स की जो एक्शन है कि जो क्लोटिंग करवाती है तो वो एक्शन को प्रिवेंट करवाएगा। और ATORVASTATIN क्या करता है, रिड्यूस करता है ट्राइग्लिसराइड के लेवल को, एज वेल एज एलडीएल के लेवल को भी रिड्यूस करेगा, कि जिससे ये मेडिकेशंस लेने से फ़ायदा ये होता है कि ब्लड के अंदर जो लिपिड ज़्यादा है, हाई लेवल ऑफ लिपिड या फिर जिसको हम फैट कहते हैं या फिर कोलेस्ट्रॉल कहते हैं कि जो बैड कोलेस्ट्रॉल है, या फिर हाइपर लिपिडेमिया की कंडीशन है कि लिपिड काफ़ी ज़्यादा है आपके अंदर, तो उस वक्त ये मेडिकेशन सबसे बेस्ट रहते हैं कि लिपिड भी ज़्यादा है और साथों साथ क्लोटिंग रिलेटेड भी प्रॉब्लम हो रहे हैं, तो उस वक्त ये कॉम्बिनेशन यूज़फुल रहता है कि जो हाई एलडीएल के लेवल को ट्रीट करता है, हाई कोलेस्ट्रॉल के लेवल को, हाई लिपिड और समझो कि क्लोटिंग रिलेटेड भी प्रॉब्लम हो रहा है और उससे भी रिस्क बनता है हार्ट अटैक का, तो उस वक्त ये मेडिकेशन का जो कॉम्बिनेशन है वो प्रिस्क्राइब किया जाता है। तो इकोस्प्रिन एवी क्या करती है, जो एलडीएल जो होता है लो डेंसिटी लिपोप्रोटीन, तो वो करता क्या है, तो आपकी जो आर्टरी है तो उसको नैरो करता है कि जब नॉर्मल आर्टरी होती है तो उसमें आप देखो एचडीएल का लेवल ज़्यादा होता है कि जो HDL high density lipoprotein, ये जो यहाँ पे ब्लू कलर के दिखाए गए हैं, ऐसे एचडीएल ज़्यादा होने से क्या होता है, कोई भी ऐसे प्रॉब्लम नहीं होते ब्लड वेसल्स के नैरोविंग के, जबकि यहाँ पे ये ब्लड वेसल जो आपकी है वो नैरो हो जाती है कि जिससे ये ब्लड फ्लो हो रहा है उसमें कॉम्प्लिकेशन होता है, और ये ब्लड फ्लो के अंदर जब ऑब्स्ट्रक्शन आता है ये नैरो हो जाने के कारण या फिर यहाँ पे ब्लॉक होने के कारण, तो वही रीज़न बनता है कि हार्ट के ऊपर जो है वो प्रेशर बढ़ता है और वहाँ पे हार्ट अटैक एंड स्ट्रोक की कंडीशन होती है। तो एलडीएल से ये होगा, पर साथ में समझो कि क्लोटिंग का भी प्रॉब्लम हो रहा है, तो ये जो ब्लड यहाँ पे फ्लो हो रहा है वो समझो कि वो अपने क्लोट्स भी बनाएंगे, तो जिससे रिस्क काफ़ी बढ़ जाता है हार्ट अटैक का, और उसी को प्रिवेंट करता है ये इकोस्प्रिन एवी टैबलेट के। ये मेडिकेशंस लेने से जो एलडीएल की जो मात्रा है वो कम हो जाएगी और इस तरह से एचडीएल बढ़ेगा और एलडीएल जो है वो कम हो जाएगी, जिससे आपकी जो आर्टरीज है ऐसे नॉर्मल रहती है और आसानी से जो है वो ब्लड फ्लो होता रहता है कि जिससे हार्ट अटैक का कोई भी रिस्क नहीं रहता।
तो इकोस्प्रिन एवी का जो हम वर्किंग देखें तो उसमें जो ASPIRIN है, तो ASPIRIN क्या करती है, कॉक्स इनहिबिटर मेडिकेशन है। तो ASPIRIN जो है लो DOSE के अंदर कॉक्स वन को इनहिबिट करती है। कॉक्स वन के इनहिबिट होने से आगे जाके प्रोस्टाग्लैंडिन्स का फॉर्मेशन नहीं होता और प्रोस्टाग्लैंडिन्स के फॉर्मेशन रुकने से आगे जाके जो उसके एंटी प्लेटलेट एक्शंस जो है वो आपको मिलती है कि जिससे प्लेटलेट का जो एग्रीगेशन है वो रोकता है कि जिससे क्लोटिंग जो है वो प्रिवेंट होता है। तो वो एंटी इन्फ्लेमेटरी एक्शन भी देता है, एंटी प्लेटलेट एक्शन देता है कि जो प्रिवेंट करता है क्लोटिंग और एनाल्जेसिक। बट यहाँ पे उसकी मेन इफेक्ट हमें मिलती है ये एंटी प्लेटलेट की जो लो DOSE में यूज़ होता है 75 मिलीग्राम के अंदर। तो स्पेशली कॉक्स एंजाइम को इनहिबिट करके अपना एक्शन देता है। और सामने उसके अंदर रहा दूसरा मेडिकेशन जो स्टेटिन है, ATORVASTATIN, तो वो है H M G coenzyme reductase inhibitor. तो उसका जो मेन फंक्शन है reduction of lipid level in the body as well as blood. Blood के अंदर जो ये एल डी एल की मात्रा जो बढ़ जाती है तो उसको कम करता है ये ATORVASTATIN. तो एल डी एल की जो हमारे लिए बैड कोलेस्ट्रॉल कहा जाता है, लो डेंसिटी लिपोप्रोटीन, तो उसको लोअर करेगा और साथों साथ इंक्रीज करेगा हाई डेंसिटी लिपोप्रोटीन के लेवल को, कि जिससे इस तरह से आपकी जो आर्टरीज है वो हो जाएगी नॉर्मल। और आर्टरी के नॉर्मल होने से हार्ट को कोई भी ऐसा जो है वो वर्कलोड नहीं बढ़ता, because ये नैरो हो जाने से हार्ट के ऊपर वर्कलोड जो है वो बढ़ता है और ये नॉर्मल हो जाने से हार्ट के ऊपर वर्कलोड कम होने से हार्ट अटैक वगैरह का रिस्क नहीं रहता। तो इकोस्प्रिन एवी कैप्सूल्स के हम DOSE के बारे में समझे तो यहाँ पे जो 75 जो है एवी 75 की, जिसके अंदर ASPIRIN 75 है, ATORVASTATIN 10 mg रहता है या फिर 20 की, जैसे मैंने ऑलरेडी आपको समझाया है। तो समझो कि आप ये वाला कॉम्बिनेशन यूज़ करते हैं तो ये स्पेशली ओडी वंस डे जो है वो लिया जाता है कि ट्रीटमेंट जो है वो हमेशा लो DOSE से स्टार्ट की जाती है कि जिससे एडवर्स इफेक्ट जो है वो हम अवॉइड कर सकें। तो 75 के जो ये टैबलेट्स है, कैप्सूल्स है सॉरी, तो वंस अ डे लिए जाते हैं और हायर DOSE में उसको कभी भी यूज़ ना करें। जब भी ट्रीटमेंट चालू होती है तो पहले वंस अ डे ही लेना चाहिए और ज़रूरत पड़ने पर ही ये मेडिकेशन को दिन में दो बार लेनी चाहिए। तो शुरुआत होती है ओडी से और फिर रेगुलर रिपोर्ट्स कराने के बाद ही उसका DOSE जो है वो चेंज किया जाता है। अब समझते हो उसके SIDE EFFECTS क्या होते हैं। तो ये मेडिकेशंस लेने के बाद हार्ट बर्न की जो कंडीशन है, पेशेंट्स जो है कई बार फील करते हैं कि सीने में जलन होना, फिर इंक्रीज हो सकती है ब्लीडिंग टेंडेंसी, नोजिया जैसा फील होता है, स्टमक अपसेट जैसे फीलिंग, वॉमिटिंग वगैरह हो जाना, इनडाइजेशन की कंडीशन, स्किन के ऊपर हाइव्स डेवलप होना, ब्रीथिंग के अंदर कई बार डिफ़िकल्टी हो जाती है। बट वो स्पेशली तभी होती है कि जब हाई DOSE में कोई इसको यूज़ कर लें कि जैसे मैंने अभी आपको समझाया कि ओडी में यूज़ होता है वंस अ डे तो ऐसे कोई कॉम्प्लिकेशंस नहीं होते, बट समझो कि आप हाई डोज में यूज़ करो तो कॉम्प्लिकेशन हो सकता है, रनी नोज जैसा, ईचिंग और, और रेस सिंड्रोम होता है ASPIRIN के कारण। दूसरे SIDE EFFECTS देखें तो दूसरे जो कॉमन साइड इफेक्ट इंडाइजेशन जैसे हमने देखा, ईचिंग, कॉफ जैसा हो सकता है, नोजिया, वॉमिटिंग, फटीग मतलब कि थकान जैसा फील होना, कुछ केसेस में डायरिया हो सकता है ATORVASTATIN के कारण, और, और रेडनेस जैसा कई बार हो जाता है कुछ लोगों को फेस या फिर नेक के ऊपर कि अगर उनको ये स्टेटिन्स की एलर्जी है तो कॉन्ट्राइंडिकेशंस क्या है कि जब समझो कि किसी को पेप्टिक अल्सर है तो ये मेडिकेशंस को प्रॉपर आपके डॉक्टर या फिर फार्मासिस्ट के सलाह के अकॉर्डिंग टू लेनी चाहिए। ब्लीडिंग डिसऑर्डर से तो भी आप ये मेडिकेशन को यूज़ ना करें। हाइपर सेंसिटिविटी है आपको non steroidal anti inflammatory drugs की तो भी उसको यूज़ ना करें, because इकोस्प्रिन एवी के अंदर ATORVASTATIN के साथ जैसे हमने सीखा कि ASPIRIN है और ASPIRIN जो है वो non steroidal anti inflammatory drug है। भले यहाँ पे वो लो डोज में एंटी प्लेटलेट का काम करता है, बट समझे कि आपको नसेड्स की एलर्जी है तो ये मेडिकेशन यूज़ नहीं करनी चाहिए। फिर अंडर ट्वेल्व के जो एज के जो चिल्ड्रन हैं उनमें भी यूज़ नहीं किया जाता है। अगर किसी को लीवर डिसीज़ है, प्रेगनेंसी एंड लैक्टेशन में यूज़ नहीं किया जाता, या फिर चिकन फ्लॉक्स है, इन्फ्लुएंजा इन्फेक्शन से तो भी ये मेडिकेशन यूज़ नहीं की जाती। फिर आपको एलर्जी है HMG-CoA reductase inhibitors मतलब कि स्टेटिन्स की जो एलर्जी है, जितने भी जो स्टेटिन्स आते हैं इनकी एलर्जी, बिकॉज यहाँ पे ASPIRIN के साथ है ATORVASTATIN भी है, तो स्टेटिन की एलर्जी है तो भी यूज़ ना करें। हाइपर सेंसिटिविटी रिएक्शंस आपको हो जाती है, प्रेगनेंसी एंड लैक्टेशन का पीरियड है, एंडोक्राइन फंक्शन मतलब कि आपके हार्मोन रिलेटेड प्रॉब्लम है, आपके अंदर हार्मोनल इम्बैलेंस है, रीनल इम्पेयरमेंट मतलब कि किडनी अच्छे से काम नहीं कर रही, किडनी फेलियर के पेशेंट है, ऑलरेडी आपको लीवर डिसीज़ है या फिर आपका लीवर ख़राब है तो भी यूज़ ना करें, और ऐसे प्रॉब्लम है कि जिसके अंदर आपका जो लीवर है वो अच्छे से काम नहीं कर रहा, तो ये सभी कंडीशंस में इकोस्प्रिन एवी जो के जो कैप्सूल्स है वो कॉन्ट्रा इंडिकेशंस के लिस्ट में आते हैं। तो यहाँ पे जैसे हमने सीखा ATORVASTATIN एंड ASPIRIN का कॉम्बिनेशन इकोस्प्रिन एवी, ऐसे और मेडिसिन्स के बारे में सीखे, उनके basic use, dose, side effect and warning को सीखे मेडिसिन कोर्स के अंदर PHARMAROCKS के ऊपर जहाँ पे आप मेडिसिन्स की जानकारी पाएंगे वो भी सरल भाषा में, और प्राइस भी रहेगी अफोर्डेबल आपके लिए, और वो भी वैलिडिटी एक ईयर की रहेगी। तो मेडिसिन रिलेटेड लेक्चर के पीडीएफ, पीपीटी।
उनके VIDEO LECTURE अफोर्डेबल प्राइस में एक्सेस करिए। PHARMAROCKS के ऐप ऊपर Android user Android app download करें, iPhone यूज़र ऐप स्टोर से, लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी, या फिर ये नंबर पे आप व्हाट्सएप करके भी आपकी क्वेरी जो है वो सॉल्व कर सकते हैं। तो study material, test series and VIDEO LECTURE के लिए डाउनलोड करें PHARMAROCKS Android application on Google Play, Apple iPhone app on App Store. Link आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। Good luck and all the best.